तुम ठीक कहते हो, यह सहन करने वाली बात होनी भी नहीं चाहिए। पर किसी की ज़्यादती पर अपनी ज़िंदगी को खतरे में डालना तो कायरता है ना? गुल्लू ने कहा। मुझे कोई उपदेश नहीं सुनना। मैं इस समय अकेला रहना चाहता हूँ। गुल्लू तमतमाया। हाय गुल्लू, तुम तो बिगड़ रहे हो। पर मैं तो तुमसे दूसरी बात करना चाहती थी। मेरा उपदेश देने का कोई विचार नहीं था। क्या कहना चाहती थी? यही कि खुश रहो, मजबूत बनो, तभी दोस्त बनेंगे, तभी दुनिया झुकेगी। कह डा, कह डालो, कह डालो। ओफ ओ, वह सब नहीं कहने वाली। मैं तो यह बताने आई थी कि कुछ ही दिनों में ऋतु रानी आने वाली हैं। वह हर मौसम में आती हैं। ऋतु रानी आने वाली है तो मैं क्या करूं? गुल्लू बात काटकर बोला। अरे बाबा, पूरी बात तो सुन। वह खाली नहीं आती, साथ में रंग बिरंगी फूलों का टोकरा भी लाती है। तो मुझे उससे क्या? हाँ, यही जानने वाली बात है दरअसल। वह पेड़ पौधों को फूल बांटने आती है। ऋतु रानी किसी को सफ़ेद फूल देती है, किसी को लाल, किसी को बैंगनी। तरह तरह के फूल सभी ऋतु रानी से मांगते हैं। फिर गुल्लू को यह जानकारी कुछ दिलचस्प लगी। फिर नहीं समझे? सुनो, मेरा विचार था कि तुम भी अपने लिए कुछ फूल मांग लेते। हाँ, बिना मांगे वह नहीं देती। मेरी समझ में तुम पर गुलाबी फूल बहुत अच्छे लगेंगे, वही छोटी रेशमी पंखुड़ियाँ वाले। नन्हे गुल्लू के मन में एक लहर सी उठी। फूलों का नाम लेते ही उसकी आंखों में गेंदा, गुलाब और सेवंती के पौधे झूम उठे। कितने खूबसूरत फूलों से लदे थे। दोस्तों से घिरे रहते थे। हर समय भौरे गीत गाते, मधुमक्खियां नृत्य करती, तितलियां कानों में जाने कैसी गपशप करती कि फूल खिलखिलाते। पौधों की जिंदगी के सबसे खूबसूरत दिन होते हैं वे। ओ, लेकिन मैं कैसे मांग सकता हूँ? मेरी तो हालत ही खराब है। नन्हे गुल्लू को मानो भूल का एहसास हुआ। बस यही तो समझाने वाली हूँ मैं तुम्हें। ऋतुरानी हमेशा स्वस्थ व प्रसन्न पौधों को ही फूल देती है। तुम चाहो तो अब भी बात बन सकती है। अभी बिगड़ा ही क्या है? पर कैसे? गुल्लू की आवाज़ में अकुलाहट थी।
बड़ी आसानी से अभी से अपना गुस्सा छोड़ दो और विश्वास करो, तुम्हारे साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ कि तुम यूँ अपना जीवन बर्बाद करो। सच तो यह है कि तुम्हारे प्यारे प्यारे फूलों के लालच में ही लड़के तुम्हें अपने घर लाए हैं, तुम्हारी खुशामद कर रहे हैं। तुम्हें तो खुश होकर सबका प्यार स्वीकार करना चाहिए। इस नई जगह पर तुम्हारा भरपूर स्वागत है। हाँ, जिस दिन तुम्हें फूल मिल जाएं मुझे ज़रूर बताना, मेरे लिए बेहद खुशी का दिन होगा। अगली सुबह सबने देखा, नन्हा गुल्लू खिलकर मुस्करा रहा था। मुरझाए पत्ते ताजे और प्रसन्न लग रहे थे। सहमी हुई दो कोपलें भी आंखें खोल रही थी। तो आपने इस पार्ट में क्या समझा कि हमें कभी भी निराश नहीं होना चाहिए, हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, ठीक है। मुश्किलें हमारी ज़िंदगी में आती हैं, उन मुश्किलों का हमें साहस के साथ, हिम्मत से सामना करना चाहिए और दूसरों की हमेशा मदद करनी चाहिए। यही नन्हा पौधा इस पाठ के माध्यम से हम सभी को बताना चाहता है। आशा करती हूँ आपको ये पाठ बहुत अच्छे से समझ।